वंदे मातरम, वंदे गौ मातरम, वंदे वृक्षम। मैं आपको दुनिया की सबसे शक्तिशाली बैलगाड़ी या पुरातन सभ्यता और हमारी नई टेक्नोलॉजी, पुरातन टेक्नोलॉजी और नई टेक्नोलॉजी का एक शानदार बेजोड़ मेल बताने वाला हूँ, एक जुगाड़ बताने वाला हूँ। देखिए ये बैलगाड़ी है, इस पर सोलर पैनल लगे हुए हैं और ये देखिए यहाँ पे दो बैल बनते हैं और सोलर पैनल से बिजली पैदा होती है और यहाँ से बिजली चालू होती है। और ये देखिए पाइप लगे हैं और ये पचास लीटर का टैंक जिसमें गोबर, गौमूत्र, जीवामृत, अमृत पानी, पंचगव्य का हमारा स्प्रे होता है और ये स्प्रे इस बिजली के कारण उसमें स्पीड बनती है। और ये देखिए इसमें ना बल्ब भी लग सकता है, तो रात को भी आप इसको अगर चाहें तो चला सकते हैं, इससे इलेक्ट्रिक भी पैदा होती है। और ये सोलर पैनल की ताकत से अब आपको मैं शानदार चीज़ दिखाने वाला हूँ। ये देखिए इसको हम ये ऐसे पाइप को हम खोल देते हैं और यहाँ से इस पाइप को हमने यहाँ खोल दिया। अब आपने इसमें जो दवाई डाले हैं ये हमारे बैल इसमें चलते हैं और इससे हमारी पूरी फसल में देखिए स्प्रे होता है। ये अपने आप में शानदार टेक्नोलॉजी है, शानदार चीज है और आधुनिक विज्ञान की और पुरातन की एक ऐसा शानदार बेजोड़ मेल है। दुनिया की सबसे बड़ी गौ विज्ञान अनुसंधान द्वारा बनाया गया है, जो एन एच फोर्टी फोर में, जो कश्मीर से कन्याकुमारी का सबसे बड़ा हाईवे वहाँ पे देवला पार में जो नागपुर जिले में आता है वहाँ बनाया गया है। गौ विज्ञान अनुसंधान का लोहा आज पूरी दुनिया मान रहा है, जिसमें ये इकतालीस तरीके के प्रोडक्ट बनाते हैं जिस पूरी दुनिया में जा रहा है। और यहाँ की गौमूत्र अर्क को अमेरिका, चाइना, अफ्रीका और ऐसे कई देशों ने इसको पेटेंट दी हुई है और इनका नीम कीटनाशक बनाया जाता है जिसको भी अमेरिका द्वारा पेटेंट किया गया है और उनको खुद उपयोग किया गया है और वो खुद प्राकृतिक खेती की तरफ बढ़ रहे हैं और उनने लगभग रसायन रसायन डालना बहुत ना के बराबर कर दिए। तो ये मशीन देखिए, और इसको जब ज, आपको यूज़ हो गया ये आपके खेत में चलेगी और ये ट्रैक्टर के पीछे लगेगी और जब आपको इसको एक जगह खाली करना, जब इसका उपयोग हो गया तो इसको ऐसे आप घुमा के बहुत अच्छे से इसको आप ऐसे बाइंड कर सकते हैं और एक बार भरने पे ये लगभग एक एकड़ में उपयोग हो जाता है। फिर आप इसमें स्प्रे भर दीजिए, फिर आपका एक से दो एकड़ में फिर ये उपयोग हो जाएगा। ऊपर ये सोलर पैनल लगे हैं। शानदार मशीन, अपने आप में एक science और विज्ञान का अनोखा संगम, जिसने वैदिक विज्ञान और आधुनिक विज्ञान को मिला के इतनी शानदार चीज़ बनाई है जिसमें गर्व की अनुभूति होती है। सूर्य की रोशनी की शक्ति से ये चलती है। बैल यहाँ पे रहते हैं, इसमें ये जो सॉकेट्स लगे हैं इससे इलेक्ट्रिक पैदा होती है जिससे प्रेशर बनता है और ऑटोमेटिक आपका पूरा स्प्रे आपकी लगभग ऐसी चौड़ाई में ज़मीन पे हो जाता है। फिर से मैं आपको इसको खोल के दिखा रहा हूँ, मुझे बहुत अच्छी लगी ये मशीन, गजब का गजब का ये गजब का ये जुगाड़ है। और इससे हमारे नंदी महाराज बैल का संवर्धन हो सकता है। ये ज़्यादा भारी नहीं है क्योंकि आज के युग में गौ माता के साथ साथ हमारे बैल, जिसमें हम पोला में जिसको पूछते हैं, जिसकी बहुत ज़्यादा उपयोगिता थी, लेकिन उसको भुला दिया गया है। आज की रेट में अगर आप सिंपल स्प्रे मशीन या ट्रैक्टर स्प्रे मशीन से करेंगे तो आपको बहुत समय और बहुत दिक्कत लगेगी और ट्रैक्टर हर जगह नहीं पहुंच सकता है। ये मशीन हर जगह पहुंच सकती है, बहुत आसानी से स्प्रे कर सकता है और इस पर कहीं से कहीं तक कोई तकलीफ नहीं जाएगी और बिल्कुल एक सा स्प्रे करेगी मशीन, हर एक एक फिट के बीच में लगी हुई है। इतनी शानदार मशीन, इतना शानदार। और इसके टायर देखिए कितने पतले हैं, तो आप कोई सी भी फसल में इसको चला सकते हैं। इसमें आपको ट्रैक्टर की ज़रूरत नहीं है, आदमी की ज़रूरत नहीं है, बहुत आराम से चल सकता है। इतना शानदार जो हमारे गेहूं और अन्य फसल के लिए वरदान है, अपने आप में शानदार चीज़ है। और फिर से मैं इसको बंद करके, तो हमारा जो हमारा जो भारत देश है वो अपने आप में एक संवर्धन देश है जिसमें गजब की टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया गया है। मेरा मन प्रफुल्लित हो गया। आपको कैसा लगा ये जुगाड़? आप भी अपने उसमें कर सकते हैं। अगर आपके पास बैल है तो उसका उपयोग सिर्फ आप हर चीज़ में कर सकते हैं, अपने आप में शानदार है ये। और इसके साथ साथ मैं आपको ये चीज़ दिखाना चाहूँगा, ये देखिए, अगर आपके पास बैल है तो इसमें बैल बंधेंगे और इसमें बीज डलेगा और आप इसमें बोनी भी कर सकते हैं। तो आज बैलों के लिए अति आधुनिक मशीन बनाई गई है। जी हाँ, अति आधुनिक मशीन जिससे आप बहुत अच्छे से बोनी बखरानी और बहुत आराम से कर सकते हैं। अंकित सर जो इलेक्ट्रिकल मैकेनिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं और उसके साथ साथ अभी वेटनरी में स्टडी कर रहे हैं, एज ए डॉक्टर काम करने वाले हैं। तो इतने युवा के साथ हम बैठे हैं और अनुसंधान के बारे में बताएंगे कि सर ये जैसे ये मशीन दिख रही है मेरे को, ये पाइप दिख रहा है, तो इसमें दो बैल लगते होंगे सर?
हाँ, इसमें दो बैल लगते हैं और ये जो बोनी करते हैं हम, जिसको हम बीज पेरना बोलते हैं, बीज रोपाई करना, तो वहाँ पे ये काम करते हैं।
और और ये मशीन? जी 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 जी। तो देखिए इसमें कितने अच्छे से अपन बीज बो सकते हैं और ये मशीन ज़्यादा भारी नहीं है, ये हल्की है। ये मेरे को दूसरी मशीन दिख रही है सर, ये बक्खर कहेंगे क्या इसको?
इसको बखर बोलते हैं। जो अपन बखर मारते हैं अपने तुअर या पराठी के बीच में, या फिर हमें ज़मीन को तैयार करने, सुधार करने के लिए जो हमें बखर करना पड़ता है, तो ये उसमें उपयोग आता है और ये एक बैल से चलता है।
देखिए अभी गौ संवर्धन और प्राकृतिक खेती की बात चल रही है, तो वापस गौ संवर्धन में काम हो रहा है। तो अब हर कोई लकड़ी का तो ये बना नहीं सकता, तो ये मशीनें बड़ी आती आधुनिक है। और ये मेरे ख्याल से प्लाऊ है और इसकी इसकी इतनी अच्छी खासियत है कि ये मशीनें बरसात में भी चल सकती है, जहाँ ट्रैक्टर नहीं पहुँच सकता वहाँ भी चल सकती है, और छोटे किसानों के लिए ये वरदान है।
जी, ये पुलाव है,
और ये क्या है भाई जी?
वो भी प्लाऊ ही है लेकिन बड़ा है।
ये देखिए, ये बड़ा प्लाऊ है। और ये क्या है भाई जी?
वो दतार बोलते हैं उसको। जैसे उसमें जैसे जहाँ धान की खेती वहाँ पे इसका उपयोग किया जाता है।
देखिए ये दतार है, जहाँ पे कचरा उग जाए या हो जाए तो धान की कमर तोड़ देगी और कचरा एक तरीके से निकाल देगी।
इसका ही एक रूप भी है जी।
और
ये उसी पद्धति का, ये भी दतारी बोलते हैं इसको।
ये देखिए, ये सब दतार सिस्टम है। और ये ये कल्टीवेटर, ये खरपतवार निकालने वाला है।
और एक कल्टीवेटर जिसको बोलते हैं,
ऐसी लगभग यहाँ पे एक दो तीन कितनी मशीनें भाई जी? लगभग पंद्रह से सोलह मशीन है और इसको बहुत अच्छे से यहाँ उपयोग की जाती है।
यहाँ पे लगभग पंद्रह सोलह मशीन।
तो ये अपने आप में बहुत शानदार देसी जुगाड़ है, जिसको आधुनिक विज्ञान और पुराने पुराने विज्ञान को मिलके बनाया गया। और ऐसे यंग टैलेंट को भी मैं प्रणाम करता हूँ जो इतना अच्छा काम कर रहे हैं एक दुनिया की सबसे बड़े गौ विज्ञान अनुसंधान में जुड़ के। तो मैं आपको भी प्रणाम करता हूँ।
धन्यवाद।
और इतनी शानदार मशीनें आपको मैं एक बार ये डिस्क्रिप्शन में देखिए कितनी अच्छी मशीनें लगी हुई हैं।